बोलो जै कारा बोलो मेरे शिरी गुरु माहराजी की जै शिरी नंगली निवासी भगवाने की जै शिरी परम्हन सिद्याल जी माहराजी की जै प्रेमियो जै सच्दानन कैसे हैं आप सब? प्रेमियो एक बाद अक्सर वेक्ति पूछा करता है कि हम गुरु धारं क्यों करें? पहले तो ये सीरसक ही गळट है हम गुरु धारं करते हैं जबकी होना ये चाहिए कि हम गुरु को धारं ना करें बलकि गुरु हमें हमारी स्रद्धा、 हमारी सेवा हमारी निष्ठा को देकर हमें धारन करें, हमें सिवकार करें एक सिस्स ने उपवास रखा उपवास खोलने के लिए उसके पास केवल एक कटोरा रस था वह कटोरा उठाने लगा तो बिल्ली जबट पड़ी रस गिर गया सिस्स ने कहा कोई बात नहीं मैं सीतल जल से ही उपवास खोल लूँगा लेकिन अंधिकार के कारन मटकी भी टकरा कर फूट गई उसके भीतर से आवाज आई अगर रस और सीतल जल का उपयोग करना है तो पहले मन से कामना को निकाल दो सिस्स छटपाटा उठा नहीं मेरे गुरते हो मैं स्वर्ग या मौक्ष के लिए आप से इसने नहीं रखता हूँ मैं तो आपको इसलिए पुकारता हूँ कि केवल आप ही स्वैम में पूर है गुरु तो स्वैम में पूर है उनमें हमारी स्रद्धा हो जाए तो बस जीवन के साथ सिस्स होना भी सफल हो जाए प्रेमियों सद्गुरु का प्रेम ये होता है कि सिस्स ब्रह्म हो जाए सद्गुरु का प्रेम ये होता है कि जीव अपने रूप में जाग जाए जब गुरु के प्रेम में अपना प्रेम मिला दिया तो फिर चिंता करने को चिंता का इस्थानी क्या रह गया जो सिस भी है और दुखी भी है तो मानना चाहिए कि वह अर्द सिस बना है पूरा नहीं बना जो सिस भी है और चिंतित भी है तो मानना चाहिए कि उसमें समर्पन का आभाव है मैं गुरू का तो चिंता मेरी कैसे है बंदे चिंता भी गुरू की हो गई ना हम गुरू के हो गई तो आप मान मेरा कैसे हुआ हम गुरू के हो गई तो समस्याएं हमारी कैसे रह गई जैसे कोई आदमी किसी कार खाने का करमचारी हो जाता है तो कार खाने को हानी हो या लाब हो उस करमचारी को अपना वेतन समय से मिल ही जाता है ऐसे ही हम जब सद्गुरू के हो ही गए हैं तो हमारा अस्तित्वर उनका हो गया उसे आजीव का मिलेगी ही अपना काम बस होसियारी एकागरता और संपूर दिल से करो लेकिन अपने प्रेम को तृप्त करने के लिए नहीं जो कुछ करो अपने राग को गुरू में समर्पित करने के लिए करो ये बिल्कुल सरल उपाय है कष्ट को मिटाने के लिए सिस्षे सद्गुरु के सिध्धान्तों में अपने आपको मिला दे तो अस्वयम सद्गुरु बन जाता है इसलिए कबीर बाबा कहते हैं सद्गुरु मेरा सूर्मा करे सबद की चोट मारे गोला प्रेम का हरे भरम का को जीव का भरम है ये मिल जाए तो मैं सुखी हो जाओंगा ये दुख चला जाए तब मैं सुखी हो जाओंगा ये सारा का सारा भरम है इससे अगर कोई सुखी होता तो विश्व में बहुत से लोग आज तक सुखी हो जाते इन वस्तुओं से वास्तों में सुख का कोई सम्मन्ध नहीं है बंदे सच्चे सुख का सम्मन्ध है द्वेस रहित होने से आप देखो प्रेमियों, रातरी को जितने अंस में तुमारा राग दव जाता है उतने अंस में तुम सुखी हो जाते हो निश्चिंत सोते हो सुभा होते ही तुमारा द्वैस फिर जागता है ये करना है वो करना है ये लेना है वहाँ जाना है तो मस्तिस्क में चिंताएं सवार हो जाती है और जब सत्संग के इस्थान पर जाते हैं तो चिंताओं की बातों को छोड़ देते हैं तब लगता है आहा गुरु ने बड़ा आनन दिया बड़ी सांती दी गुरु ने आनन नहीं दिया गुरु ने सांती नहीं दी चिंता रहित होकर तुमको सांती स्वता ही मिल गई जिनको अपने जीवन की महत्ता का पता है जिनको व्रद्ध वस्ता दिखती है जिनको अपनी म्रत्य दिखती है जिनको अपनी बाल्य वस्ता का गर्भा वास का दुग दिखता है जिनको संसार की नस्वरता दिखती है जिनको सब सम्मंद सुप्नवत दिखते हैं ऐसे सिस्य मोह में आडंबर में विलास में और में ना पढ़कर गुरु तत्य की गहराई में जाने का प्रत्ने करते हैं प्रेमियों वो बुद्धी दुर बुद्धी है जिसमें सत्गुरु के लिए तडप ना हो वा धन केवल भार है जो धन आत्म धन कमाने में काम ना है वा मन हमारा सत्रू है जिस मन के द्वारा हम अपन गुरू से मिलना पाएं प्रेमयो वा तन हमारा सत्रू है जिस रंसे हम गुरु गर की सेवा न कर पाये उन तक पहुंचना पाएं स्था प्रेमयो यह अनमोल जीवन बड़े भाग से मिला है कई जन्मों के जब पुन्य उदय होते हैं तो है मानुस तन मिलता है इस तन को पाकर अपने जीवन को विर्थ ना गवाओ जितना कर सको सद्गुर्द भगवान की सेवा करो उनका सुमिरन करो क्योंकि जितना हम सेवा करते हैं सुमिरन करते हैं उतना ही प्रेम समंद सद्गुरू से हमारा मजबूत होता है जै सच्दानन